हेलो डियर फ्यूचर ऑफिसर्स, 20 फरवरी के करंट अफेयर्स पे बेस्ड एमसीक्यूज़ में आपका स्वागत है। यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप बताया गया है किस तरीके से आप वेबसाइट से हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर इन क्वेश्चंस की पीडीएफ विद एक्सप्लेनेशन डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन जो है वो जियोग्राफी से है। इसमें कॉमेट्स के बारे में हमें तीन स्टेटमेंट दिए हैं धूमकेतु के बारे में, और हम अगर सिक्स्थ क्लास के एनसीईआरटी पढ़ते हैं उसी समय हमारा इंट्रोडक्शन जो है वो कॉमेट्स के साथ हो जाता है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि कॉमेट्स जो है वो आइस से बनते हैं, वाटर से बनते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया, मीथेन और धूल मिट्टी से बने होते हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं, ह्यूमन विदाउट किसी इंस्ट्रूमेंट के इनको नहीं देख सकता है। तीसरा बोला है कि ये कॉमेट्स जो हैं इनमें इनकी खुद की जो है वो लाइट होती है। ठीक है, तीन स्टेटमेंट दिए हैं। अब देखते हैं कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही होगा। देखिए अगर हम स्टेटमेंट टू की ओर जाते हैं कि इनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर आसमान साफ हो रात में तो हम इनको इजीली देख सकते हैं। सेकंड स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया। अब हमारे पास वन और थ्री और वन बचा है। ठीक है, पहला जो स्टेटमेंट है वो तो करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये आइस के बने होते हैं, गैस के बने होते हैं। ये ये तो बहुत बेसिक से अंडरस्टैंडिंग है, हम सिक्स क्लास में एनसीईआरटी के अंदर ही इसको पढ़ लेते हैं। ये स्टेटमेंट जो है वो सही हो गया। बचा हमारा स्टेटमेंट थर्ड, इसमें दिया है कि कॉमेट्स की जो है अपनी खुद की लाइट होती है। देखिए कॉमेट्स की अपनी खुद की लाइट कभी भी नहीं होती है। हालांकि रिसेंटली अभी नासा ने कुछ ऐसे कॉमेट्स को डिस्कवर किया है जिनकी खुद की लाइट है, बट जनरली जो है वो सन की जो रोशनी होती है उस वही आ, इसके सरफेस से रिफ्लेक्ट होती है और उसके बाद जो है हमें ये दिखाई देते हैं। ठीक है, यहाँ पे तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। हमारा जो ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही हो गया। ठीक है, और ये कॉमेट्स हैं, ये जनरली अगर मान लीजिए क्लियर नाइट है, क्लाउडी नाइट नहीं है, तो हम इनको इजीली जो है वो देख सकते हैं। और इनकी ये टेल जो पूंछ है, जैसे जैसे ये सूर्य या सन के नज़दीक जाते हैं इनकी ये टेल जो है वो बढ़ती जाती है और और ज़्यादा ग्लो ये करने लगती है। क्वेश्चन नंबर दो जो दिया है वो दिया है कि रबारी, भारवाड़ और चारण ये जो ट्राइब्स हैं ये कौन से राज्य में बिलोंग करती है? गुजरात, आंध्र प्रदेश, असम या फिर महाराष्ट्र। इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो यूपीएससी के डिफरेंट डिफरेंट कंपटीशन में आते रहते हैं। ट्राइब्स का नाम दे देंगे और स्टेट का नाम, जैसे गरसिया हो गया, टोडा हो गया, ये तो ये रेबारी, भारवाड़ और चारण ये जो है वो गुजरात के अंदर हैं। ठीक है, ये हमें याद होने चाहिए क्योंकि हमको इन्हें याद ही करना होगा, इसके अलावा हमारे पास कोई और तरीका नहीं है। ठीक है, तो ये गुजरात में है और ये जो है वो एक रेबारी जो पुरुष हैं उनकी ये पिक्चर है।
क्वेश्चन नंबर तीन जो दिया है वो नाट ग्रिड से दिया है, नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड से दिया है। दो हमारे पास स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये जो है नाट ग्रिड वो एक इंटीग्रेटेड इंटेलिजेंस मास्टर डेटाबेस के तरीके से काम करता है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ये जो हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो मंत्रालय है उसके अंदर काम करता है। हमें करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो बताना है कौन सा सही होगा। तो ये नाट ग्रिड जो है वो 2008 के जो हमारे बम्बई में जो ब्लास्ट होते हैं 26/11 उसके बाद होता है, क्योंकि उस समय हमें बहुत मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी। सबसे मेन प्रॉब्लम हमारी ये थी कि हमारे पास कोई कोऑर्डिनेटेड इंटेलिजेंस नहीं थी। नेवी की अपनी अलग इन्फॉर्मेशन थी, मुंबई पुलिस की अपनी अलग इन्फॉर्मेशन थी, ठीक है, और वो दूसरे कोस्ट गार्ड वाले उनकी अपनी एक अलग इन्फॉर्मेशन थी। तो उसके बाद इसको बनाया गया। तो दो स्टेटमेंट दिए हैं। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ये क्या करता है, ये नाट ग्रिड जो है वो एक तरीके से हम बोल सकते हैं तो ये एक स्टोर हाउस के जैसे काम करता है। डिफरेंट डिफरेंट जो एजेंसीज हैं हमारे इंटेलिजेंस, जैसे आईबी हो गया, रॉ हो गया, जो मिलिट्री इंटेलिजेंस है, या फिर हमारे जो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस है, तो ये सब जो है वो अपनी जो इनपुट जो इंफॉर्मेशन हैं, इनपुट्स हैं, वो उनको देते हैं, नाट ग्रिड को देते हैं। और नाट ग्रिड जो है वो एक स्टोर हाउस के जैसे काम करता है, ठीक है। वो ही फिर जो एनालिसिस वगैरह करते हैं वहाँ पे। ये जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर नहीं आता है, ये अमित शाह जी के अंदर आता है, यानी कि होम मिनिस्ट्री गृह मंत्रालय के अंदर ही आता है। तो पहला स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन ए हमारा जो है वो करेक्ट हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा कि ये नाट ग्रिड क्या है, क्यों इम्पोर्टेंट है, कैसे ये काम करता है, ठीक है। ये ब्रीफ में यहाँ पे दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर तीन जो दिया है कि जो वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट है इसको कौन रिलीज़ करता है, ये यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछता रहता है। कभी वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट कौन रिलीज़ करता है, कभी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कौन रिपोर्ट करता है। तो इसको तीन ऑप्शन दिए हैं, population research centre, UNICEF, WHO या फिर नन ऑफ द अबव. इसका जो करेक्ट होगा वो नन ऑफ द अबव होगा, क्योंकि इसको रिलीज जो है वो यूनाइटेड नेशंस का जो पॉपुलेशन फंड है वो इसको करता है, यूएनपीएफ, ठीक है। और ये यूएनपीएफ है, इसका मेन जो काम है वो है कि दुनिया भर के अंदर जो रिप्रोडक्टिव और मैटरनल जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव किया जाए। और ये यूएनपीएफ जो है वो यूएन की एक एजेंसी है। तो ब्रीफ में इसके बारे में दिया हुआ यूनाइटेड नेशंस ये पॉपुलेशन फंड। क्वेश्चन नंबर पाँच जो दिया है कि ये आ, जो चावल की जो डायरेक्ट सीड राइस टेक्नोलॉजी है वो कैसे बेहतर है, जो हमेशा से जो हमारी ट्रेडिशनल जो ट्रेडिश ट्रांसप्लांटिंग टेक्निक है उससे कैसे बेहतर है ये डायरेक्ट सीड राइस टेक्नोलॉजी।
देखिए ये डायरेक्ट सीडेड राइस टेक्नोलॉजी अभी बहुत न्यूज़ में थी कि पंजाब के अंदर जो है वो मेनली जो चावल के जो खेत हैं वहाँ पे लेबर्स जो हैं वो बिहार से और उत्तर प्रदेश से आते हैं, लेकिन लॉकडाउन के अंदर बहुत शॉर्टेज हो गई लेबर्स की, टाइम कम था, इसके वजह से पंजाब के किसानों ने इस डायरेक्ट सीडेड राइस टेक्नोलॉजी को यूज़ किया। ट्रेडिशनल जो ट्रांसप्लांटिंग जो टेक्निक है उसमें क्या होता है कि हम राइस के छोटे छोटे सैपलिंग्स को पहले नर्सरी में तैयार करते हैं और नर्सरी में तैयार करने के बाद उनको डायरेक्टली हम ला के लगा देते हैं। लेकिन डायरेक्ट ये सीड जो राइस टेक्नोलॉजी इसमें जो सीड्स होते हैं उनको हम जो है वो यूज़ करते हैं खेत में। तीन हमें स्टेटमेंट दिए हैं कि अगर हम इस डीएसआर यानी कि डायरेक्ट सीड टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे तो हमें फर्टिलाइज़र की ज़रूरत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। यहाँ पे लिखा है एलिमिनेट लिखा है, देखिए वर्ड पे ध्यान दीजिए कि फर्टिलाइज़र की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दूसरा बोला है कि ये पेस्टिसाइड और जो वीडीसाइड है, जो खरपतवार नाशक है, उनकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीसरा बोला है कि जो मीथेन जो सी एच फोर है उसका जो एमिशन उत्सर्जन है उसमें कमी आएगी, ठीक है। तो देखिए ये अगर डीएसआर टेक्नोलॉजी इतनी ही अच्छी होती कि कोई फर्टिलाइज़र टेक फर्टिलाइज़र की यूज़ ही ना पड़े या पेस्टिसाइड वगैरह की यूज़ ना पड़े तो हर कोई इसको यूज़ करने लगने लग जाता, ठीक है। तो इसके ये पहला और स्टेटमेंट गलत है क्योंकि फर्टिलाइज़र की जो ज़रूरत पड़ती है लेकिन फर्टिलाइज़र की जो एफिशिएंसी है वो बढ़ जाती है और हमें कम ज़रूरत पड़ती है। दूसरा ये है कि पेस्टिसाइड और ये वीडीसाइड है, इनकी भी हमें ज़रूरत पड़ती है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, अगर हम इस डीएसआर टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे तो ये चीज़ ज़रूर है कि जो मीथेन का जो एमिशन होता है वो कम हो जाएगा। इस तरीके से हमारा तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही हो जाएगा। और यहाँ पे ये जो डीएसआर टेक्नोलॉजी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। इसकी फसल जो है जल्दी तैयार हो जाती है और जो मैन डेज हैं यानी कि जो लेबरर्स हैं वो कम चाहिए होते हैं, कम मेहनत लगती है, इस तरीके से, ठीक है। हमारा जो टारगेट प्रीलिम्स का जो चल रहा है कि रिवीजन हम एमसीक्यूज़ के थ्रू कर रहे हैं, उसमें आज 20 फरवरी के दिन जो है वो साइंस एंड टेक के एमसीक्यूज जो है वो शाम में डिस्कस किए जाएंगे। आप इसके लिए उड़ान की जो बुकलेट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाली प्रीलिम्स स्पेशल 2021 वो पढ़ सकते हैं। ये बुकलेट के लिए आपको Telegram channel only I S nothing else पे जाना होगा, वहाँ पे जाकर आप PDF जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड होने से पहले आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको आज कितने एमसीक्यूज़ आपके सही हुए, कितने गलत हुए, कितने आपने स्किप किए या कितने ऐसे क्वेश्चन थे जो आपने सिली मिस्टेक्स की वजह से गलत कर दिए, ठीक है। तो ओनली IAS से जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।